Hello students, I Jyoti welcome you all on do or die for study channel. आज हम लोग करेंगे question answers from the chapter the story of Amrita. Let's start. देखिए इसमें जो मैंने क्वेश्चंस आंसर बनाए हैं आपको इसमें बहुत मज़ा आने वाला है अगर आपने इस स्टोरी को बहुत अच्छे से सुना है तो। तो चलिए अगर आपने नहीं भी सुना है तो आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर उस स्टोरी को पढ़ सकते हैं। और अभी हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। और इसमें मैंने देखा जो आपके चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं उसमें क्या दिया है, उसमें ये दिया है कि क्या आपके आसपास कोई पेड़ हैं, कौन से पेड़ हैं, क्या उस पर फूल लगते हैं, उस वो उस पर कौन सा फल लगता है, उसके पत्ते कौन से मंथ में गिरते हैं। मोस्टली जो पेड़ होते हैं उनके पत्ते जो हैं जनवरी मंथ में गिरते हैं। तो वो जब बाकी क्वेश्चंस पूछे गए उसके आंसर तो आपको खुद बताने हैं कि क्या आपके आसपास कोई पेड़ है, वो किस चीज़ का पेड़ है, उस पर कौन से फूल लगते हैं, उसकी टेक केयर कौन करता है। लेकिन जो ये क्वेश्चंस हैं इसको आप बड़े इंटरेस्ट से करिएगा और आप मुझे बताइएगा आपको इसमें कितना मज़ा आया। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक ज़रूर कर देना और फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं इसको। Give answer to the following questions. Which city of Rajasthan is closest to Amrita's village? भी कौन सी सिटी है जो अमृता के गांव के पास है? आंसर है जोधपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर, why was the village called Khejdi? भी गांव को खेजड़ी क्यों कहा जाता है? तो the village was called Khejdi because most of Khejdi trees are found there. वहाँ पर जो ज़्यादातर पेड़ हैं वो खेजड़ी के मिलते हैं, इसलिए उस गांव को खेजड़ी कहा जाता है उसी के नाम से। Why did the king need the wood? राजा को लकड़ी क्यों चाहिए थी? The king needed to wood to build a palace for himself. राजा को लकड़ी अपने लिए महल बनाने के लिए चाहिए थी। How would Amrita and other in the village greet the trees? Amrita और जो गांव के दूसरे लोग हैं वो पेड़ों को कैसे ग्रीट करते हैं, कैसे नमस्ते हाय हेलो करते हैं? तो Amrita and others in the village would greet the trees with love, प्यार के साथ ग्रीट करते हैं। Next question is here, which part of Khejdi tree is edible and used for cooking? कौन सा ऐसा पार्ट है खेजड़ी ट्री का जिस जो कुकिंग में यूज होता है? तो फ्रूट्स हैं, जो उस पर फ्रूट्स लगते हैं उसका कुकिंग में यूज होता है और वो खाने लायक हैं। What is the name of the village where Amrita live? उस गांव का नाम क्या है जहां अमृता रहती है? Answer is Khejdi, Jodhpur, Rajasthan. Khejdi गांव का नाम है, जोधपुर सिटी का नाम है और स्टेट का नाम है राजस्थान। और आपको एक चीज़ और बता दूं, जो राजस्थान है एरिया वाइज इंडिया का सबसे बड़ा स्टेट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, where are Khejdi trees mostly found? Khejdi trees जो है मोस्टली कहाँ पाए जाते हैं? In desert areas, desert area में, रेगिस्तानी एरियाज में Khejdi trees are mostly found.
What did the king do when he heard about the sacrifice of villagers? राजा ने क्या किया जब उसने लोगों के सेक्रीफाइस यानी बलिदान के बारे में सुना गांव वालों के? He visited the village and order to not cut the trees and no harm to animals. उसने ऑर्डर गांव में विजिट किया और उसने ऑर्डर दिया कि गांव में कोई पेड़ नहीं काटेगा और कोई भी वहाँ के एनिमल्स को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। What did Amrita and villagers do to protect save the trees? गांव अमृता और गांव वालों ने और उसकी डॉटर्स ने पेड़ों को बचाने के लिए क्या किया? इसमें मैंने डॉटर्स नहीं लिखा है, आप इसमें डॉटर्स भी कर लेंगे। They hug tightly to the trees, उन्होंने गले लगा लिया पेड़ों को अच्छे से। What are the people of community of in Khejdi? जो खेजड़ी जो लोग हैं खेजड़ी में, खेजड़ी गांव के उस कम्युनिटी के लोगों को क्या कहा जाता है? उस कम्युनिटी को कहा जाता है Bishnois. Next question is here, which part of the Khejdi tree is used for making medicine? कौन सा ऐसा पार्ट है खेजड़ी ट्री का जिसका मेडिसिन बनाने में यूज़ होता है, दवाइयाँ बनाने में यूज़ होता है? It's bark, इसकी जो छाल है वो। How much water is required for Khejdi tree? Khejdi tree के लिए कितना पानी रिक्वायर्ड है? It can grow without much water, ये ज़्यादा इसको पानी की ज़रूरत नहीं होती, थोड़ा बहुत पानी से ही ये उग जाता है। What were the strangers doing in village? Answer is here and why. जो स्ट्रेंजर्स थे वो गांव गांव में क्या कर रहे थे और क्यों क्यों आए थे वो गांव में? यहाँ पे विलेज लिखा है, V I double L A G E, village माने होता है गांव। जो स्ट्रेंजर थे, अजनबी थे, वो गांव में क्या करने आए थे, क्यों आए थे? The strangers were cutting the trees, वो क्या कर रहे थे? तो काट रहे थे पेड़ों को। क्यों काट रहे थे? Because its wood was required for to build the king's palace. इसकी जो लकड़ी थी वो राजा के महल बनाने के लिए ज़रूरी थी। What is special for the wood of Khejdi tree? The wood is such that it will not by affect, sorry, its wood is such that it will not be affected by insect. इसकी लकड़ी के बारे में क्या स्पेशल है? इसकी लकड़ी जो है वो उसको इंसेक्ट यानी कीड़े नहीं खाते हैं। Animals in this area eat the leaves of Khejdi and children like to play under its shade. जो एनिमल्स हैं इस एरिया के वो खेजड़ी के पत्तों को खाते हैं और जो चिल्ड्रन हैं वो इसकी छाया में खेलना पसंद करते हैं। जो आपकी बुक में कुछ एनसीईआरटी क्वेश्चंस ऐसे हैं जिसका आंसर आपको पता होना चाहिए, तो वो क्वेश्चंस मैंने इसमें लिए हैं, इसको हम देख लेते हैं। Do you remember what the elders of Khejdi village use to say? क्या आपको याद है कि गांव के जो बड़े हैं खेजड़ी विलेज के वो क्या कहते हैं? तो yes, the elders of the village use to say, अगर पेड़ हैं तो हम हैं। Plants and animals can survive without us but we can't, can not survive without them. यहाँ पर ये एन आएगा, एच ए आई एन, पेड़ हैं तो हम हैं। एच तो हम पेड़ों के बिना सर्वाइव नहीं कर सकते, पेड़ और एनिमल्स जो हैं वो हमारे बिना सर्वाइव कर सकते हैं। Do you think we could survive if there were no trees and no animal? क्या आपको लगता है कि अगर हमारे आसपास पेड़ नहीं हो या एनिमल्स नहीं हो तो हम सर्वाइव कर पाएंगे या हम जिंदा रह पाएंगे? तो no, we can not survive because people sorry trees give us oxygen to breathe and food to eat. They are also helpful to bringing rain. तो जो पेड़ होते हैं वो हमको ऑक्सीजन देते हैं सांस लेने के लिए और खाना देते हैं खाने के लिए, भोजन देते हैं, और इसके अलावा वो बारिश लाने में भी सहायक होते हैं। Why do people hunt animals? जो लोग हैं वो शिकार क्यों करते हैं एनिमल्स का? The people hunt the animals to eat for their skin, to eat and for their skin, खाने के लिए भी, उनकी स्किन के लिए भी, एंड बोन्स के लिए भी, और फॉर फन आल्सो, और मज़ा करने के लिए भी। There are rules against hunting of some animals. People can be punished for hunting. Why do you think there is this punishment? तो कुछ जो लोग हैं वो उन शिकार करते हैं तो उसके लिए कुछ रूल्स बनाए गए हैं, जो एनिमल्स का शिकार करते हैं तो उनको पनिश किया जाता है उन लोगों को। तो आपको ऐसा क्यों लगता है ये पनिशमेंट है? तो provision for the this punishment has been made to save animals. ये जो पनिशमेंट की बताए बनाया गया है रूल पनिशमेंट देने का, वो इसलिए बनाया गया है ताकि जानवरों की रक्षा हो सके। आपने चैप्टर में पढ़ा कि कुछ ब्लैक बक को मारने के लिए कुछ एक्टर्स को भी सज़ा हुई थी, तो क्योंकि उनकी जो प्रजातियां हैं वो धीरे-धीरे ख़त्म हो रही हैं। कुछ ऐसे जानवर हैं जिनकी जो प्रजातियां हैं वो पहले से जो है कम दिखाई देती हैं। आपको मैं बता दूं, इंडिया में चीता और जो लिटिल बस्टर्ड है वो बहुत कम दिखाई देता है आजकल, और जो वल्चर, सॉरी, उनकी तो प्रजातियां ख़त्म ही हो गई हैं, लिटिल बस्टर्ड की और चीता की, वो कहीं भी दिखाई नहीं देते इंडिया में। लेकिन जो वल्चर है, स्पैरो है और ईगल है वो पहले से कम हो गए हैं। अगर आप ये क्वेश्चन अपने दादा से करेंगे, दादी से करेंगे, नाना नानी से करेंगे तो वो आपको बताएंगे कि पहले के टाइम में वल्चर, स्पैरोज और ईगल बहुत होती थी, लेकिन आज जो है, आज के टाइम में बहुत कम हो गई हैं। Are there some birds और animals which can not see any more? क्या ऐसे कोई एनिमल्स और बर्ड्स हैं जो अब दिखाई नहीं देते? तो the little bustard and cheetah can not be seen any more. ये इंडिया की बात है। Shanti's grandfather told her that when he was a small child he saw more birds like sparrow and myna than he sees today. Can you make two guesses why their numbers have become less? भाई आपको ये बताना है, जो शांति के दादाजी हैं उन्होंने उसको बताया कि जब वो छोटे बच्चे थे तो वो बहुत से बर्ड्स देखते थे, जैसे स्पैरो हो गई, मैना हो गई, लेकिन आज उनको वो कम दिखाई देते हैं। क्या आप गैस कर सकते हैं ऐसे कौन से कारण हैं जिसके कारण वो कम हुए हैं? तो hunting and cutting down of trees, शिकार करना और पेड़ों का काटा जाना, ये मेन केसेस हैं which are reducing the numbers of these birds, जिसकी वजह से ये बर्ड जो है कम हो रहे हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या आप किसी ऐसे पेड़ के बारे में बता सकते हैं, टू ट्रीज़ के बारे में? तो आप किसी भी ट्रीज़ के बारे में बता सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने टीक ट्रीज़ के बारे में, टीक ट्री के बारे में बताया है। तो टीक ट्री जो होता है वो teak tree gives us shade and fresh air, ये हमको फ्रेश एयर देता है और शेड देता है। टीक वुड इज़ कॉस्टली, इसकी जो लकड़ी होती है वो काफ़ी महंगी होती है। Teak does not give us fruit, ये हमको फल नहीं देता है। Teak wood is used in making furniture, जो टीक की लकड़ी है वो फर्नीचर बनाने में काम आती है। और teak tree is also very big tree, ये काफ़ी बड़ा पेड़ होता है। Thanks for watching. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर कर देना, फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और जो लोग भी चैनल पर न्यू विजिटर हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।